मैं RSI नहीं छोड़ सकती, स्कैनर तो मैं दे दूंगी, लेकिन एक चीज ये जान लीजिएगा, जब तक वो सारे एलिमेंट्स जो आपने डाले हैं वो जब तक हिट नहीं होंगे, स्कैनर आपको अलर्ट नहीं देगा। I will show you how to create a scan on Chartink. कभी-कभी हम इतनी कंडीशंस डाल देते हैं कि पूरे साल भर में भी एक या दो stocks मिलना मुश्किल हो जाते हैं, कि जितनी जल्दी हो सके अपने पैरों पे खुद खड़ा होना। अब मुझे एक और फिल्टर चाहिए, मुझे पेनी स्टॉक में काम नहीं करना, तो फिर जब ट्रेड ही नहीं मिलेगा तो करोगे क्या? नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूँ Jyoti Budhia. स्कैनर के सेकेंड पार्ट में मैं आपके लिए लेके आई हूँ Ichimoku scan. थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, मिक्स विथ RSI। इसके लिए भी मेरे पास रिक्वेस्ट आई थी, आप भी अपनी रिक्वेस्ट कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, मैं उसका स्कैन बनाकर और इसका एक्सप्लेनेशन के साथ में यूट्यूब बनाकर आपको भेज सकती हूँ, अपलोड कर सकती हूँ, आप देख लीजिएगा। आपकी रिक्वेस्ट पे ये Chartink पे स्कैन बनेगा। Chartink पे जब हम स्कैन बनाते हैं फ्रेंड्स, तो ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा कि अगर वो पेड है तो आप उसे प्राइवेट भी कर सकते हैं और उसमें अलर्ट मार्क करने से वो आपको लाइव मार्केट्स में अलर्ट देगा। नहीं तो सबसे पहली बात, वो ओपन टू ऑल रहेगा, कोई भी उसे देख सकता है। दूसरी बात, आपको खुद मैन्युअली उसे बार-बार रिफ्रेश कर कर देखना पड़ेगा। It depends on you. मेरा इसमें ऐसा कुछ नहीं है, ना ही मैं कोई लिंक शेयर कर रही हूँ, ये आपकी चॉइस पे है, जिसको जैसा काम करना है उसी तरह से इसे यूज़ करिए। I am not selling this product, I am showing the use of this product. ये फ्री में भी आपका काम हो जाएगा, बट हाँ, पेड में जो बेनिफिट है वो फ्री में नहीं है, तो फ्री में तो सब कुछ नहीं मिलता है ना, इसीलिए जो अलर्ट आपको लाइव मार्केट में चाहिए तो थोड़ा खर्चा करना पड़ता है। ये भी कर सकते हो कि पहले फ्री में से कमा लीजिए और फिर उसमें से थोड़ा दे दीजिए। ओके, ऑनलाइन रजिस्टर कर लेना, अपने आप से सब हो जाता है immediately. They are very helpful. I will show you how to create a scan on Chartink.
एक बात और है फ्रेंड्स, मुझे सब कहते हैं स्कैनर स्कैनर स्कैनर। मैं कुछ भी सिखाती हूँ तो यही कहते हैं इसका स्कैनर। स्कैनर तो मैं दे दूंगी, लेकिन एक चीज़ ये जान लीजिएगा कि स्कैनर होने के बाद बताएगा। जब तक वो सारे एलिमेंट्स जो आपने डाले हैं वो जब तक हिट नहीं होंगे स्कैनर आपको अलर्ट नहीं देगा। लेकिन जब हम मैन्युअली स्टडी करते हैं एक एक चार्ट, तो ये हिट देने वाला है उसका हमको एडवांस में पता चल सकता है और हम उस पर अच्छे से नज़र रख के, और अगर हमको Technicalanalysis आता है तो उसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से हम ये स्कैन को यूज़ कर सकते हैं। तो हम स्कैन कैसे बनाते हैं? सबसे पहले हम अपनी कंडीशंस नोट कर लेते हैं। एक पेपर पे नोट कर लीजिए या आपके दिमाग में जो भी कंडीशंस है वो कहीं नोट कीजिए। फिर उसके बाद वो कंडीशंस हम यहाँ पे डालेंगे। अभी जैसे मैंने एक स्कैन बना रखा है फॉर Ichimoku, इसमें मैंने क्या किया है, daily close greater than daily Ichimoku baseline. अब ये जो 926 और 52 है बाय डिफ़ॉल्ट आता है, मैंने कोई डिफ़ॉल्ट लाइन चेंज नहीं की है। उसका रीज़न है कि जब मैं चार्ट देखती हूँ और चार्ट में जो पैरामीटर्स होते हैं वो भी 9, 26, 52 यही है, तो मैं कोई पैरामीटर कभी भी चेंज नहीं करती हूँ। जनरली मैं वही रखती हूँ और उसी के बेस पे स्टडी करती हूँ। फिर हमने लिया है daily close greater than Ichimoku conversion line, फिर डेली Ichimoku कन्वर्जन लाइन ये with that, that parameters greater than daily Ichimoku baseline, और फिर daily Ichimoku span A greater than daily Ichimoku span B. But उसके साथ भी मैंने RSI तो डाल ही दिया, बिकॉज पता नहीं क्यों जब से मैंने टेक्निकल स्टार्ट किया है मैं RSI के बिना रह ही नहीं पाती हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि जब तक RSI कंफर्म नहीं करे मेरा ट्रेड नहीं बनता, मैं RSI नहीं छोड़ सकती। ओके, तो हम क्या कर सकते हैं, ये हमारे हिसाब से एक कट करके रख लिया। कई बार ऐसा होता है कि हमको स्क्रीनशॉट्स कहीं से मिल जाते हैं तो हम उसे टेस्ट करना चाहते हैं, तो उसे बनाएं कैसे, ये भी बात दिमाग में आती है कि कैसे बनाएं। कई बार हम अपने कंडीशंस लिख लेते हैं, उनको टेस्ट करना चाहे तो लेटर से आपने ये कंडीशंस एक पेज पे नोट किया, उसको बनाया, फिर उसमें कुछ प्लस माइनस किया, चेंज किया, ऐसा करके भी हम बना सकते हैं।
उसमें हम एडिशंस कर सकते हैं वॉल्यूम का, उसमें हम एडिशंस कर सकते हैं कि प्राइस अबव फिफ्टी या अबव हंड्रेड वाले शेयर्स में ट्रेड करूँगी, मैं पेनी stocks में काम नहीं करूँगी। तो जितने कंडीशंस हम डालते जाएंगे stocks कम होते जाएंगे। कभी-कभी हम इतनी कंडीशंस डाल देते हैं कि पूरे साल भर में भी एक या दो stocks मिलना मुश्किल हो जाते हैं। तो इतने भी कंडीशंस मत डालिए, ये होली ग्रेल नहीं है, ये आपको हेल्प कर रहा है। मतलब हम चाहते हैं कि हमारा ट्रेड हंड्रेड परसेंट परफेक्ट हो, इसलिए मुझे ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, वो भी चाहिए, वो भी चाहिए। तो फिर जब ट्रेड ही नहीं मिलेगा तो करोगे क्या? और हंड्रेड परसेंट मान लो मिल भी गया परफेक्ट ट्रेड, उसका स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, उसकी क्या गारंटी है? इसलिए स्टॉप लॉस के बिना कभी काम ना करें। कोई भी ट्रेड करें स्टॉप लॉस के साथ ही करें और स्टॉप लॉस उतना लगाएं जो आपकी पॉकेट अलाउ करती है, न कि दूसरों की देखा देखी। ओके, अगर आपको Technicalanalysis, ऑप्शन स्ट्रैटेजीज या जो भी आता हो तो आप सिस्टम के हिसाब से लगाएं या अपनी पॉकेट के हिसाब से। इसके अलावा दूसरे ने अगर लाख रुपए का लॉस ले लिया या पाँच लाख का लॉस ले लिया और अपनी कैपेसिटी पाँच हज़ार की भी नहीं है और हमने भी उनकी देखा देखी लाख रुपए का लॉस ले लिया, तो वो टिक जाएंगे, हम नहीं टिकेंगे। हो सकता है उनकी पॉकेट साइज बड़ी हो, हमारी पॉकेट साइज बहुत छोटी हो। तो एक रिटेल पर्सपेक्टिव से जो मैं बात कर रही हूँ उस हिसाब से देखिए, अगर आप एच एन आई भी हो तो आपकी पॉकेट साइज बहुत बड़ी हो सकती है, तो उससे भी बड़ी पॉकेट साइज किसी और की हो सकती है। तो वो सब जो भी स्टॉप लॉस आप लगाएं देखकर लगाइएगा, बट कुछ भी हो जाए please don't trade without stop loss. That is a small request from my side. तो चलिए इसी को हम बनाते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे,
अगर आप इस video को देख रहे हैं तो I am sure आप मार्केट्स में सक्सेसफुली ट्रेड करना चाहते हो। अलग-अलग टाइप के कैंडलस्टिक और चार्ट पैटर्न समझना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही पैटर्न्स आपको सही एंट्री और एग्जिट लेने में हेल्प करेंगे। Jyoti Budhia Ma'am ने Upsurge डॉट क्लब के Technical Analysis कोर्स में chart patterns, indicators, trend lines और स्टॉक सिलेक्शन जैसे कई important topics in detail cover किए हैं। According to our 10,000 plus learners, ये आपके ट्रेडिंग जर्नी को फास्ट ट्रैक करने में काफी हेल्पफुल हो सकता है। तो आज ही डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए और Technical Analysis सीखिए। Now let's get back to the video.
Create scan में जाएंगे और यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। जैसे हम ऐड करते हैं ना, यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। बहुत बार हमें देखने की दिक्कत होती है, कहाँ जाएं, क्या देखें, कहाँ जाएं, क्या देखें, कैसे देखें, बार बार इधर जाएं, उधर जाएं, उधर जाएं। तो मैंने दो विंडोज़ पास पास में खोल लिए।
मान लो जैसे मैंने आपसे कहा कि आपको कभी-कभी स्क्रीनशॉट्स मिल जाते हैं तो हम उसे टेस्ट करना चाहते हैं कि वो कहाँ तक प्रॉपर है। तो पहला वाला क्या है, डेली क्लोज ग्रेटर देन, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लोज करेंगे। सबसे पहले हम क्लोज लेंगे। ये ध्यान रहिए रखिए, ये जो हाईलाइटेड वर्ड्स है ना, ये जो है हम सिलेक्शन में ये हाईलाइटेड वर्ड्स लेंगे, बाकी सब हम चेंज कर सकते हैं, लेकिन जब हम सिलेक्शन करेंगे तो ये हाईलाइटेड वर्ड्स लेंगे। तो यहाँ पे हमने हाईलाइटेड वर्ड को सिलेक्ट करना है तो क्लोज, फिर ग्रेटर देन, ये ग्रेटर देन, फिर Ichimoku, इसके बाद क्या आएगा, आई सी एच आई। अभी Ichimoku क्या है, base line, Ichimoku base line आ गया। डेली बाय डिफॉल्ट आता है। अगर हमको टाइम फ्रेम चेंज करना है तो हम इसे आवरली करेंगे तो सब कुछ आवरली कर सकते हैं, सब कुछ मंथली कर सकते हैं, सब कुछ डेली कर सकते हैं, सब कुछ वीकली कर सकते हैं। हम इसे अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं, लेकिन ऐसा मत करना कि कुछ डेली कुछ वीकली, बिकॉज ये एक पूरा सेट है जब Ichimoku की बात आती है तो। पूरा बन गया same to same, daily close greater than daily Ichimoku baseline 9 26 52, पूरा का पूरा बन गया एज इट इज। अभी दूसरे में आते हैं, फिर से क्लोज ग्रेटर देन, उसके बाद Ichimoku conversion line, Ichimoku conversion line आ गया पूरा, daily close greater than daily Ichimoku conversion line 9 26 52, ये बाय डिफॉल्ट आता है। तो ये दो हमने कंप्लीट कर दिया, ये दो पे टिक करना है हमें। जैसे ही हम क्लियर करते जाएं उसे टिक करते जाइए, जिससे कंफ्यूजन ना हो। अब आते हैं थर्ड लाइन पे। तो थर्ड लाइन पे क्या है, Ichimoku कन्वर्जन लाइन। ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या वर्ड हाईलाइटेड है, Ichimoku conversion line, Ichimoku conversion line. यहाँ पे क्लोज नहीं था, Ichimoku conversion line greater than daily Ichimoku base line, तो Ichimoku बेस लाइन आ गया। डेली बाय डिफॉल्ट आ जाएगा। वीकली, आवरली, मंथली ये सब अगर आपको करना है तो आपको चेंज करना पड़ेगा, वो भी मैं आपको बता देती हूँ थोड़ी देर में। तो ये बराबर बैठ गया, daily Ichimoku conversion line 9 26 52 greater than daily Ichimoku base line मैं ऐसा क्यों बता रही हूँ, क्योंकि कुछ लोगों के दिमाग में पैरामीटर है, किसी के दिमाग में पैरामीटर नहीं है, किसी के पास स्क्रीनशॉट्स आते हैं। बहुत बार आजकल व्हाट्सएप ग्रुप में बहुत सारे स्क्रीनशॉट्स आते हैं, उन स्क्रीनशॉट्स को कोड कैसे करूं मुझे नहीं समझ में आता है। तो ऐसी सिचुएशन में गाइड करें, हेल्प कर रही हूँ, आप अपने आप से बनाएं, क्यों किसी पे डिपेंड होना। मेरा तो यही मानना है कि जितनी जल्दी हो सके अपने पैरों पे खुद खड़ा होना, किसी और के भरोसे हम कब तक काम करेंगे। तो ये हो गया। इसके बाद अब आता है यहाँ पे क्या हाईलाइटेड है, यहाँ पे Ichimoku स्पैन ए, तो हम बनाएंगे Ichimoku स्पैन ए। इस पर क्लिक करें, टाइप करिएगा और उस आगे automatic 92652 greater than daily Ichimoku span, तो आई सी एच किया, Ichimoku स्पैन क्या है आगे लिखा हुआ, बी, बी लिखा है ना, तो यहाँ पर हम करेंगे Ichimoku स्पैन बी। आ गया सब कुछ अपने आप से। फिर my favourite RSI greater than 70, तो नंबर है तो हम नंबर पे क्लिक करेंगे। जो हाईलाइटेड फिगर्स हैं वो हम सिलेक्ट करेंगे बॉक्स में से, राइट। और यहाँ पे नंबर में 20 की जगह 70, एकदम सेम टू सेम बैठ गया जैसे यहाँ था। कुछ डिफरेंस है? यस है। यहाँ पे निफ्टी 500 लिया है, बाइंग साइड में मैं 500 निफ्टी ले सकती हूँ, लेकिन सेलिंग साइड के लिए मुझे फ्यूचर्स ही लेना पड़ेगा, तो मैं भी निफ्टी 500 ले लेती हूँ। मैं इसमें एक और ऐड कर देती हूँ, चलिए, कि मुझे वो चाहिए जिसमें वॉल्यूम ग्रेटर देन और इक्वल टू नंबर 3 लैक्स हो। ठीक है, ये हो गया। अब मुझे एक और फिल्टर चाहिए, मुझे पेनी स्टॉक में काम नहीं करना, तो मैं क्या कहूँगी, जिसका ओपन प्राइस, राइट, मतलब करंट मार्केट प्राइस, हाई प्राइस हो, लो प्राइस जो भी हो, open price greater than number के हिसाब से मुझे पेनी stocks में काम नहीं करना, मुझे 50 के ऊपर ही चाहिए, तो मैं 51 डाल दूंगी। हो गया। अब देखिए यहाँ पे इसे बड़ा कर देते हैं। अब इसको जब मैं सेव करने जाऊंगी तो क्या आएगा, यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा Ichimoku बुलिश स्कैन, इसका नाम आ गया Ichimoku बुलिश स्कैन। यही चीज और डिस्क्रिप्शन में या Ichimoku scan लिख देते हैं यहाँ पर, या Ichimoku बाय ऐसा कर देते हैं, बाय सिग्नल ऐसा डाल दीजिए, Ichimoku बुलिश सिग्नल, और कैटेगरी कौन सा आएगा, बुलिश स्कैन। अगर आपने इसको 15 मिनट में किया तो इंट्राडे कर दीजिए, इंट्राडे बुलिश स्कैन, राइट। तो ये डेली का है तो हमने इसको बुलिश स्कैन कर दिया। अब यहाँ पे आपको इस प्राइवेट दिखेगा, ये इस प्राइवेट जो है ये तभी काम करेगा जब ये पेड होगा। अगर ये पेड नहीं होगा तो यहाँ पर आप क्लिक नहीं कर पाएंगे, ओके। और अगर आप क्लिक कर पा रहे हैं तो मतलब आपका पेड है, और फिर इसे सबमिट कर दीजिए जिससे इसे कोई देख ना सके। तो फिलहाल मैं सब देख सके इसलिए इसको सबमिट कर देती हूँ। और देखिए नीचे कितने स्टॉक आते हैं, कितने सारे स्टॉक आते हैं, ये सारे stocks आ रहे हैं। इनमें से जो अपसाइड मूवमेंट वाले स्टॉक हैं तो चलिए इनको देखते हैं। सबसे पहले आइनॉक्स विंड, ये पूरा सेटअप उसी पे बैठा बैठा हुआ है, आइनॉक्स विंड। तो क्या आइनॉक्स विंड आज बुलिश में आ गया? सबके ऊपर आ गया, आरएसआई भी 70 के ऊपर है। अगर वॉल्यूम इसमें मैं ऐड करूं तो जब मैं यहाँ पे क्लिक करती हूँ तो ऊपर देखिए volume is more than 3 lakhs. Okay, next Ircon, IRCON, ये देखिए बुलिश में आ गया कंप्लीटली, और RSI above 70, volume is also good. इस तरह से आप बुलिश बेरिश हर तरह के बना सकते हैं। ओके, और आपको अगर अपना कोई स्कैन बनवाना है कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसी के ऊपर यूट्यूब बनाकर अगर वो फीजिबल स्कैन हुआ तो, या अगर वो स्कैन बन सकता है तो। बहुत सारे पैरामीटर्स डालेंगे तो कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है लाइफ और स्कैन दोनों, इसलिए सिंपल स्कैन बनाएं, सिंपल काम करिए, दो तीन चार पैरामीटर्स बनाइए, बहुत ज़्यादा पैरामीटर्स मत डालिए। अच्छे अच्छे ढूंढ के आप अपना एक्सप्लेनेशन कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, उसके ऊपर मैं स्कैन बना के इसका यूट्यूब बना के उसको एक्सप्लेन कर दूंगी कि वो कैसे बनता है, क्योंकि हो सकता है कि आपको स्कैन बनाना ना आए, तो I can help you on that, subject to आपको कमेंट बॉक्स में लिखना पड़ेगा। और ऑफ कोर्स आपकी लाइक और व्यूज़ ही मुझे बताएंगे कि आपको अगर ये टॉपिक पसंद आया तो मैं और बनाऊं इस तरह से, इसके भी एडवांस वर्जन्स बना सकती हूँ और वैरायटीज़ के स्कैन सिखा सकती हूँ। कुछ आप मुझे भी हेल्प कर सकते हैं जो स्कैन आपको चाहिए, तो आपकी भी हेल्प होगी और दूसरे लोगों की भी हेल्प होगी। बिल्कुल कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए आपको कौन से स्कैन चाहिए। I will try to make it. Thank you.